हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ Rekha और Rekha the indian mom में आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं आप सब? I hope बिल्कुल अच्छे। फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए लेके आए हैं chocolate swiss roll. ये हम Parle G बिस्किट से बनाएँगे। बहुत ही आसान रेसिपी है। स्टार्टिंग से एंड तक वॉच करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। तो फ्रेंड्स, आइए Parle G बिस्किट से swiss roll बनाना स्टार्ट करते हैं। chocolate swiss roll बनाने के लिए हमने यहाँ पे लिए हैं Parle G बिस्किट। लगभग 300 ग्राम के आसपास हैं। तीन पैकेट लिए हैं हमने 100-100 ग्राम के। सबसे पहले हम रैपर को खोल लेंगे और बिस्किट को बाहर निकाल लेंगे। सभी बिस्किट्स को हमने बाउल में निकाल लिया है। सबसे हम पहले हम बिस्किट के इस तरह से पीस कर लेंगे ताकि इनका पाउडर बनाने में आसानी रहे। हमने सभी बिस्किट के पीसेस कर लिए हैं। अब टूटे हुए बिस्किट को हम जार में डाल लेंगे। सभी बिस्किट्स को हमने जार में डाल लिया है। अब एकदम बारीक पाउडर बना के तैयार कर लेंगे। देखिए बिस्किट्स का कितना बढ़िया हमने पाउडर बना के तैयार कर लिया है। अगर आप चाहें तो छान सकते हैं, बाकी छानने की ज़रूरत नहीं है। अब हम तैयार किए हुए बिस्किट के पाउडर को एक बाउल में निकाल लेंगे। अब हम डाल देंगे दो चम्मच मेल्टेड बटर। हमने लिया है यहाँ पर एक छोटा पैकेट हर्शिस सिरप का। इसको आप चाहें तो आधा डाल सकते हैं या पूरा भी डाल सकते हैं। हम यहाँ पे आधा ही डाल रहे हैं। छोटा दो चम्मच हम डाल रहे हैं न्यूटेला। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। सभी चीज़ों को हमने बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब हम डाल देंगे एक छोटा चम्मच कोकोआ पाउडर और दो चम्मच हम डाल देंगे पाउडर शुगर। कोकोआ पाउडर डाला है, इसलिए हमने यहाँ पे पाउडर शुगर का यूज़ में लिया है, क्योंकि Parle G बिस्किट अपने आप में ही बहुत मीठा होता है, इसलिए ज़्यादा मीठा डालने की ज़रूरत नहीं है। सभी चीज़ों को वापस से एक बार हम मिला लेंगे। अभी तक हमने आपके साथ में swiss roll की जो रेसिपी शेयर की है फ्रेंड्स, वो चॉकलेट बिस्किट से बनाई है हमने। आज हम पहली बार आपके लिए Parle G बिस्किट से swiss roll लेकर के आए हैं। अब हम डाल देंगे यहाँ पे दूध। दूध जो है वो रूम टेम्परेचर पर है, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। पहले हम यहाँ पे तीन चम्मच दूध डाल रहे हैं। डो को हमें पतला नहीं करना है, जैसे आटा लगाते हैं बिल्कुल उसी तरह से हमें टाइट डो लगा के तैयार करना है। अभी हम दो चम्मच दूध और डाल देंगे।
थोड़ा सा दूध और डालेंगे। वापस से हम यहाँ पे दो चम्मच दूध डाल रहे हैं। देखिए, chocolate swiss roll बनाने के लिए डो हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है। बहुत अच्छी तरह से हमने डो को लगा लिया है। डो को पाँच मिनट के लिए हम ढक के रख देंगे। chocolate swiss roll बनाने के लिए हमने डो तो रेडी कर ही लिया है। आइए साथ में अंदर के लिए क्रीम भी तैयार कर लेते हैं। swiss roll की क्रीम तैयार करने के लिए हमने यहाँ पे लिया है कोकोनट पाउडर। ये हमने लिया है चार से पाँच चम्मच। साथ ही हमने लिया है पाउडर शुगर। आप मीठा अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब हम लेंगे क्रीम। अगर आपके पास में अमूल की फ्रेश क्रीम है तो आप लगभग चार चम्मच के आसपास अमूल फ्रेश क्रीम ले लीजिए, पर ठंडी करके लीजिएगा। हमने यहाँ पे ली है विप्ड क्रीम, तैयार करी हुई विप्ड क्रीम है। दो चम्मच के आसपास हम विप्ड क्रीम ले लेंगे। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो swiss roll की क्रीम बना रहे हैं तो इसमें वनीला एसेंस या चॉकलेट एसेंस भी ऐड कर सकते हैं, पर अपने आप में कोकोनट का फ्लेवर बहुत अच्छा होता है, इसलिए हमने इसमें एसेंस ऐड नहीं किया है। देखिए, कोकोनट पाउडर और विप्ड क्रीम को हमने बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम डाल देंगे दो चम्मच के आसपास मिल्क पाउडर, साथ ही डाल देंगे एक चम्मच मेल्टेड बटर। वापस से सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। देखिए, chocolate swiss roll बनाना कितना आसान है। डो भी रेडी हो गया है, क्रीम भी रेडी हो गई है। आइए अब हम फटाफट से chocolate swiss roll बना लेते हैं। हमने यहाँ पे लिया है बटर पेपर। बटर पेपर पे हम थोड़ा सा बटर लगा देंगे। अगर आपके पास में बटर पेपर नहीं है तो आप फॉइल पेपर भी यूज़ में ले सकते हैं। देखिए, बहुत ही आहिस्ता से हमने बटर पेपर पे बटर लगा दिया है। अब हम तैयार किया हुआ बिस्किट का डो ले लेंगे और इसको थोड़ा सा एक सा कर लेंगे। हाथों से इस तरह से फैला लेंगे, स्क्वायर शेप में फैला लेंगे। हाथों से प्रेस करते जाएं और उसको शेप देते जाएं। बहुत ही आसानी से chocolate swiss roll बनके तैयार हो जाएगा। अगर आपके पास में नाइफ या स्पैचुला है तो आप उससे भी शेप दे सकते हैं। अब हम बेलन की सहायता से हल्का हल्का बेल लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, chocolate swiss roll के लिए हमने शीट को बेल के तैयार कर लिया है और हाथों से शेप देते हुए इसको स्क्वायर तैयार कर लिया है। अब हम तैयार की हुई क्रीम लगा देंगे। बिल्कुल आहिस्ता आहिस्ता हम क्रीम को भी फैला लेंगे।
अगर आप क्रीम की मोटी लेयर पसंद करते हैं तो इसमें थोड़ा सा कोकोनट पाउडर और ऐड कर सकते हैं। क्योंकि हम घर पे swiss roll बना रहे हैं तो क्यों ना अपने हिसाब से बनाएँ। देखिए, क्रीम को हमने बहुत अच्छी तरह से शीट पर लगा लिया है। अब हम इसको आहिस्ता आहिस्ता फोल्ड करना स्टार्ट करेंगे। देखिए, कितने बढ़िया तरीके से हमने रोल कर लिया है। तैयार किए हुए swiss roll को हम अच्छी तरह से बटर पेपर में रैप कर देंगे और लगभग आधे घंटे के लिए हम फ्रीज़र में रख देंगे। chocolate swiss roll हमारा बिल्कुल रेडी हो गया है। अगर आप चाहें तो उसको फ्रीज़र से निकाल के और कट कर सकते हैं, पर अभी हम उसको गार्निशिंग के लिए चॉकलेट ली है हमने। यहाँ पे हमने वाइट कंपाउंड लिया है 50 ग्राम। सबसे पहले हम इसको कट कर लेंगे। रफली कट करना है। बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपके पास में चॉकलेट कंपाउंड है और आप पसंद करते हैं तो करें, वरना स्किप कर दें। एक बाउल में डाल लेंगे। और 50 ग्राम हमने लिया है डार्क कंपाउंड। इसको भी रफली कट कर लेंगे। एक बाउल में डाल देंगे। swiss roll हमारा रेडी हो चुका है और हमने यहाँ पे चॉकलेट भी कट करके रख ली है। चॉकलेट में हम डाल देंगे एक छोटा चम्मच बटर। मेल्टेड बटर है, हमने मेल्ट करके रखा हुआ है। और डबल बॉयलर में अब हम चॉकलेट को मेल्ट कर लेंगे। जब तक चॉकलेट मेल्ट हो रही है तब तक हम आगे का प्रोसीजर कर लेते हैं। हमने एक पतली जिलेटिन ली है, उसको चॉपर बोर्ड पे बिछा लिया है और इसको इस, कुछ इस तरह से फोल्ड कर देंगे। बिल्कुल आहिस्ता आहिस्ता फोल्ड करें क्योंकि ये बहुत ही पतली होती है और बहुत जल्दी फट भी जाती है। अगर आपके पास में पतली वाली जिलेटिन नहीं है तो आप कोई भी पॉलीथीन ले सकते हैं। आपको जो अच्छा लगे आप उस हिसाब से chocolate swiss roll को डेकोरेट कर सकते हैं। चॉकलेट कंपाउंड को हमने मेल्ट कर लिया है। देखिए कितने बढ़िया से मेल्ट हो गया है। अब जैसा आप चाहें उस हिसाब से डिज़ाइन बना सकते हैं। हम इसको कुछ इस तरह से फैला देंगे। देखिए वाइट चॉकलेट कंपाउंड को हमने डाल दिया है और इस पर इस तरह से फैला दिया है। अब इसको हल्का हल्का खोल देंगे, पूरा नहीं खोलना है। देखिए वाइट कंपाउंड को हमने फैला दिया है और इस तरह से जिलेटिन को खोल दिया है। बहुत ज़्यादा नहीं खोलना है, सिर्फ एक बार बहुत अच्छे से रोल हो जाए इतना सा ही हमें जिलेटिन को खोलना है। पाँच मिनट के लिए सेट होने देंगे। अगर गर्मी का मौसम है तो आप इसको पाँच मिनट के लिए फ्रीज़र में रख सकते हैं और नहीं तो आप इसको ऐसे ही रख सकते हैं। पाँच मिनट में चॉकलेट सेट हो जाएगी। देखिए वाइट चॉकलेट बहुत अच्छे से सेट हो गई है, ठंडी हो गई है। हमने यहाँ पे डार्क चॉकलेट को भी मेल्ट करके रखा है। एक चीज़ बता दें आपको, अगर डार्क चॉकलेट आपकी मेल्ट करने में टाइट हो जाती है तो आप छोटा एक चम्मच इसमें नॉर्मल टेम्परेचर का दूध डाल सकते हैं। अगर नहीं हो तो नहीं डालें।
डार्क चॉकलेट को भी हम इस तरह से फैला देंगे। ये प्रोसीजर हमें थोड़ा सा जल्दी करना है, क्योंकि क्या है, चॉकलेट फटाफट से ही सेट हो जाती है। डार्क चॉकलेट कंपाउंड को हमने अच्छी तरह से फैला दिया है। अब आप सोच रहे होंगे ये क्या डिज़ाइन बन गया। आप देखिएगा, ये बहुत ही अच्छा डिज़ाइन बन के तैयार होगा। और सबसे बड़ी बात यह इस डिज़ाइन को बनाने में हमें बिल्कुल भी मेहनत नहीं लगेगी। अब पाँच मिनट के लिए हम डार्क चॉकलेट को भी सेट होने देंगे। अब हम फटाफट से तैयार किए हुए चॉकलेट रोल को चॉकलेट के अंदर रैप कर लेंगे। देखिए, इस तरह से इसको हाथों से प्रेस कर देंगे और अब लगभग एक घंटे के लिए हम चॉकलेट रोल को फ्रिज में रख देंगे। फ्रीज़र में नहीं रखना है, फ्रिज में ही रखना है ताकि हमारी तैयार की हुई जो चॉकलेट है वो आराम से चिपक जाए। एक घंटा हो गया है, हमने chocolate swiss roll को फ्रिज से बाहर निकाल लिया है। अब इसको आहिस्ता आहिस्ता हम खोल लेंगे, जिलेटिन को बहुत आहिस्ता से हटा देंगे। देखिए कितना बढ़िया से डिज़ाइन बन के आया है। देखिए कितना सुंदर हमारा swiss roll बन के तैयार हुआ है। क्या कोई भी बता सकता है कि Parle G बिस्किट से हमने बनाया है? अब हम आपको एक चीज़ बता देते हैं कि swiss roll को कट करने के लिए आप तीखा नाइफ लें और इसको इस तरीके से कट करके कट ना करें। हमें कट करने के लिए इसको इस तरह से देखिए, एक तरफ से हम प्रेस करेंगे और देखिए कितना सॉफ्ट बन के तैयार हुआ है, कितना बढ़िया लग रहा है। आपको पास से दिखाते हैं कितना सुंदर से डिजाइन बन के आया है। आप छोटे बड़े जैसे भी पीस कट करना चाहते हैं उस हिसाब से पीस कट कर सकते हैं। देखिए कितना बढ़िया हमारा chocolate swiss roll बनके तैयार हुआ है, वो भी Parle G बिस्किट से। इसी तरह से सभी पीसेस को कट कर लेंगे और swiss roll को सर्व कर देंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमने swiss roll को सर्व भी कर दिया है, कितना बढ़िया लग रहा है। तो फ्रेंड्स, रेसिपी को ट्राई करें, टेस्ट करें और अपने कमेंट्स हमसे शेयर करें। हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करें। Thank you, thank you so much, have a nice day.